हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog. Morning के 8:15 का टाइम हो रहा था। जस्ट मनीष निकले थे बाहर, बेटू को स्कूल छोड़ने जा रहे थे और बाहर उनको मिल गए दूध वाले भैया। तो उन्होंने थोड़ी सी रिक्वेस्ट करी कि भैया मेरे पास दूध जो है वो एक्स्ट्रा बचा हुआ है, मेरे से एक बार ले करके देख लो, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप कंटिन्यू कर लेना। तो मनीष ने उनसे ही ले लिया था। वैसे भी उनको बाहर से लाना ना थोड़ा सा लगता है कि यार रोज़ लाने आने से अच्छा है कि कोई दे करके चले जाए, तो उन्होंने उनसे ले लिया था। उनके पास एक्स्ट्रा भी था और उन्होंने रोक करके बोला भी था। तो मैं दूध लेकर के आ गई थी और उसके बाद साथ साथ मेरे को बॉयल करना था, क्योंकि ये वाला दूध छान करके बॉयल करके रखना पड़ता है। पैकेट होता है तो पैकेट मैं साथ साथ यूज़ करती रहती हूँ और उसी को मतलब ऐसे ही रख देती हूँ, जब चाहिए होता है तब बॉयल कर लेती हूँ। बट ये वाला होता है ना थोड़ा जल्दी फट जाता है, वो थोड़ा सा सिंथेटिक होता है तो बहुत जल्दी फटता नहीं है। तो एक साइड मैंने दूध बॉयल होने के लिए रख दिया था और दूसरी साइड मैंने चाय बनने के लिए रख दी थी। दूध इतना ज़्यादा पतला था, मतलब पानी भी शर्मा जाए इतना ज़्यादा पतला दूध था। दूध मैंने बॉयल करके रख दिया था। जब मैंने चाय बनाई थी ना तो इतनी पतली पतली चाय बनी थी <laughs> कि पूछो मत। बाकी मेरे को तो दूध ज़्यादा पसंद आया नहीं था। अभी देखते हैं कि कंटिन्यू करते हैं या फिर आज का लेकर के हम बंद कर देते हैं। तो साथ साथ दूध भी बॉयल हो गया था और टी भी मैंने बना करके रख दी थी, मतलब बन गई थी मेरी टी। अभी मनीष आने ही वाले होंगे, जस्ट उसको छोड़ने में पाँच सात मिनट ही मुश्किल से लगते हैं। उसके बाद फिर मैंने चाय ढक कर के रख दी थी, अभी आए नहीं थे तो मैं साथ साथ अपना कोकोनट लेकर के आ गई थी, क्योंकि कोकोनट ना मैं मॉर्निंग में ही पी लेती हूँ जब डे की स्टार्टिंग होती है, मतलब जो हम सुबह खाली पेट पानी पीते हैं तो मैं उस टाइम पे अगर रखा होता है तो कोकोनट पी लेती हूँ। और साथ साथ उसके बाद ना ये गार्बेज में निकल भी जाता है। तो उस मैं यहाँ पे अपना कोकोनट वाटर पी रही थी। मनीष भी आ गए थे, बीच में मेरा कैमरा बंद हो गया था, वो किचन में है, वो अपना चाय वाय लेकर के आ रहे थे और मैं बाहर अपना कोकोनट एंजॉय करती। और आज का वेदर भी काफ़ी अच्छा हो रहा था, बहुत खिली खिली सी धूप हो रही थी। सुबह की खिली खिली धूप देख करके ना काफ़ी अच्छा लगता है। विंटर्स की जो धूप होती है ना बहुत अच्छी लगती है। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे तीन चार कप और चाय बनाए थे, क्योंकि कोई आया हुआ था तो उनके लिए मैंने यहाँ पे पूरा कप सेट निकाल करके लाई थी, क्योंकि जो कप्स हैं ना वो ऑलमोस्ट मेरे सारे टूट फूट गए हैं। एक सेट मैंने अलग से रखा हुआ है, जब कोई आता है तो मैं निकाल लेती हूँ। तो चाय बनाई थी मैंने और उसके बाद फिर वहाँ पे सब्ज़ी भी मैंने साथ साथ बना ली थी, क्योंकि किचन में थी तो मैंने साथ साथ सब्ज़ी भी बना ली थी। और उसके बाद फिर मेरे को जस्ट यहाँ पे राइस बॉईल करने थे तो मैं राइस भी बॉईल करने के लिए आ गई। जस्ट बॉयल राइस बनाने थे, फ्राइड राइस बनाने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, मतलब उसमें अनियंस वनियंस चॉप वॉप करने पड़ते हैं। तो बॉयल राइस में जस्ट ऐसे नमक डाल करके मैं बॉयल कर देती हूँ। और उसके बाद साथ साथ मतलब सामान वगैरह भी यहाँ सेट वेट करके रख रही थी। चाय का जो पैन वैन था वो वहीं पे रखा हुआ था। दूसरा काउंटर टॉप जो था वो मैंने सब्जी वगैरह बनाई थी ना, तो उस पर कुकर और जो भी एक्स्ट्रा सामान निकाला होता है वो सब रखा हुआ था। तो इस साइड मैंने फिर राइस भी बनने के लिए रख दिए थे, क्योंकि मनीष को अब भागना था। उसके बाद फिर वो ज़्यादा देर रुकते नहीं हैं अपने अकॉर्डिंग, मतलब वो रुक जाएँ तो रुक जाएँ, उसके बाद अगर रेडी हो जाते हैं ना फिर वो ज़्यादा देर वेट नहीं कर सकते। तो इसलिए मैं अपना जैसे ही वो नहाने के लिए जाते हैं ना, मेरे को चपातियाँ सेकनी होती हैं तो मैं चपातियाँ सेक लेती हूँ, राइस वाइस जो भी मतलब मेरे को बनाना होता है मैं बना करके अपना किचन का काम जो होता है वो फिनिश कर देती हूँ। सब्जी ऑलमोस्ट बेटू जब जाती है उसी टाइम मेरी बन जाती है।
तो सब्ज़ी बन चुकी थी। सब्ज़ी मैंने आज मॉर्निंग में नहीं बनाई थी। मॉर्निंग में मैंने बेटू को आलू का पराठा दिया था क्योंकि कल था संडे, तो कल बेटू को आलू का पराठा खाने का मन था तो मैंने आलू का पराठा नहीं बनाया था। मैंने आलू बॉईल कर दिए थे, दो आलू बॉईल कर दिए थे, तो एक का पराठा मैंने बना दिया था। और जिस राइस से मैं अभी राइस को वॉश करके आई थी ना, जो राइस का वाटर होता है वो वाला वाटर मैं अपने प्लांट्स में डाल रही थी। अभी मुझे नहीं पता इसका रिज़ल्ट कैसा होगा, बट मैंने ऐसा सुना कि हमारे प्लांट्स वगैरह की हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है ये वाटर, तो मैंने भी ट्राई करा था। समटाइम्स ये जो किचन वेस्ट, मतलब जैसे वीडियोस यूट्यूब पे भी काफ़ी ज़्यादा बताया जाता है कि किचन वेस्ट जो होता है वो हमारे प्लांट्स के लिए बहुत अच्छा होता है। अभी मैंने यूज़ नहीं करा। समटाइम्स ना इन सब चीज़ों से हमारे प्लांट्स में फंगस भी आ जाता है, क्योंकि ये अच्छे से डिकम्पोज्ड अगर नहीं हुई होती चीज़ें तो वो फंगस हो जाता है उसमें प्लांट में। तो अभी पहले मैं एक दो दिन ट्राई करके देखती हूँ, अगर रिज़ल्ट अच्छा रहा तो मैं इसको कंटिन्यू करूँगी। अब जब भी मतलब राइस वगैरह मैं बनाऊँगी तो राइस वाटर जो होता है वो मैं अपने प्लांट्स में डाल दिया करूँगी। बाकी किचन वेस्ट थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की हो जाता है क्योंकि वो फिर मतलब उसमें कीड़े और I think fungus लगने के चांसेस बहुत जल्दी होते हैं। और ये तो वाटर है, इसमें इतना ज़्यादा रिस्क नहीं है, मतलब रिस्क कम है, ज़्यादा जल्दी ये ख़राब नहीं होंगे। बाकी थोड़ा सा विंटर्स में ओवर वाटर से भी, ओवर वाटरिंग कर देने से जो प्लांट्स होते हैं उनकी रूट्स वगैरह ख़राब हो जाती हैं, सॉगी हो जाती हैं और वो ख़राब हो जाते हैं। उसके बाद बाहर बालकनी से आई थी प्लांट्स वगैरह को पानी दे करके, तो कुछ बनियाने वगैरह जो थी मनीष की वो रखी हुई थी, वो भी मैंने साथ के साथ फोल्ड करके रख दी थी। सॉक्स वगैरह थे, सॉक्स को ना रोल करके रख देती हूँ ताकि एक दूसरे से ना फिर मिसप्लेस ना हो, और नहीं तो ऐसा होता है एक सॉक्स मिलती है और दूसरी सॉक्स टाइम पे नहीं मिलती है। और फिर अंदर आ गई थी, मनीष नहाने गए हुए थे, तो उनके जाने के बाद ही मैं अपना काम वगैरह स्टार्ट करती हूँ क्लीनिंग का। बट अभी मैं अंदर थी तो मैंने साथ के साथ जो था वो बेड भी सेट कर दिया था। मतलब बेड सेट हो जाता है ना, फिर थोड़ा मतलब बिखरा हुआ घर नहीं लगता, मैसी मैसी सा नहीं लगता। जो ये क्लॉथ्स और ये बिस्तर्स वगैरह होते हैं ना, ये हमारे घर को बहुत ज़्यादा मैसी दिखाते हैं। ये सब चीज़ें सेट हो जाती हैं, चीज़ें उनके प्लेस पे रख दो तो ऑलमोस्ट हमारा जो घर होता है वो डन हो जाता है। क्योंकि डेली बेसिस पे कोई इतना ज़्यादा कूड़ा नहीं होता, मतलब क्लीनिंग सभी के घर होती है, फ्लोर इतना ज़्यादा गंदा नहीं लगता, चीज़ों की वजह से ही हमारा घर जो होता है वो मैसी दिखता है। क्योंकि फ्लोर इतना ज़्यादा गंदा नहीं होता है, क्योंकि ऐसे कोई फुटप्रिंट्स तो आए नहीं होते हमारे फ्लोर पे। तो मैसी जो हमारे घर को लगती है ना, मतलब मैसी जिससे हमारा घर लगता है, तो वो यही चीज़ें होती हैं। तो इनको इनके प्लेस पे रख दो तो हमारा घर जो होता है वो बहुत जल्दी सेट हो जाता है और क्लीनिंग भी हमारे लिए करना बहुत ईजी हो जाता है। वरना झाड़ू हाथ में उठाओ फिर वहाँ की चीज़ वहाँ ले जा कर के रखो तो वो थोड़ा सा और ज़्यादा मैसी सा लगता है मेरे को। मतलब बीच में झाड़ू रखो फिर उसको हाथ लगाओ, फिर उसको हाथ लगाओ, बिस्तर को झाड़ू वाले हाथ लगाओ, बेटर होता है। पहले मैं सारी चीज़ों को अरेंज कर लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं अपना झाड़ू वगैरह उठाती हूँ हाथ में।
और बिस्तर वगैरह मैं वहाँ पे सेट करके आ गई थी। उसके बाद फ्रूट्स वाले भैया आए थे तो मैंने यहाँ पे फ्रेश फ्रेश गुआवा थे वो ले लिए थे और एक पपाया था, उन्होंने इंसिस्ट करा था कि काफ़ी अच्छा है तो मैंने ले लिया था। पपाया भी छोटा सा था। वैसे पपाया वगैरह ना थोड़े से कच्चे होते हैं ना, वो बिल्कुल वेस्ट हो जाते हैं, वो बिल्कुल खाए भी नहीं जाते, इतने कड़वे से हो जाते हैं। बट उन्होंने बोला, इतना तक बोला कि अगर ये कच्चा निकला ना, आते हैं रेगुलर बेसिस पे आते हैं, तो मैं पाँच सौ रुपये का इनाम दूंगा आपको। तो उन्होंने इतनी बड़ी बात बोल दी थी तो मैंने ले लिया था। और उसके बाद फिर मैंने वो बास्केट में लगा दिया था, कुछ ड्राई लीव्स वगैरह थी बास्केट में पहले रखी हुई थी गुआवा की, वो भी मैंने निकाल दी थी और जो गुआवा के साथ अभी थी वो भी मैंने हटा करके रख दी थी। और उसके बाद ये टेबल जो होता है वो बेटू ऑलवेज़ अपना ऐसे भर करके रखती है। ये उसकी कुछ पुरानी नोटबुक्स हैं जो कि अभी भर चुकी थी और उसने न्यू ले ली थी, तो अभी इनका यूज़ है नहीं। अभी एग्ज़ाम्स वगैरह होंगे ना, जैसे रिपीट जो पुराना सिलेबस वगैरह रिवाइज़ करने के लिए चाहिए होता है, तो उसमें ये उसको काम आएंगी, तो इसलिए मैंने इनको रखी हुई थी अभी। और बाकी जो भी चीज़ें टेबल पे फैला करके बेटू रखती है अपनी, ये वैनिटी उसने बनाई हुई है, इसमें से मेकअप निकाल करके उसने फेंक दिया था, मतलब ऐसे ही इधर उधर हो गया था। और उसके बाद सारे क्रियॉन्स कलर सब उसने भर करके रखे हैं और ये काफ़ी दिनों से यहाँ पे ऐसे ही रखा हुआ है। बॉडी वॉश मैंने मंगवाया था फ़्लिपकार्ट से, काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस पे मेरे को मिला था, तो वो, वो भी मैंने नीचे रख दिया है। और उसके बाद बेटू कल उसको ड्राइंग वगैरह आर्ट एंड क्राफ्ट करने का बहुत ज़्यादा शौक़ है। उसके ये पेपर कटिंग की चीज़ों से ना मैं बहुत परेशान हो गई हूँ। देखो कितने सारे उसने पेपर्स वगैरह कट करके रखे हुए हैं, क्योंकि अभी सैटरडे संडे था तो वो फ्री थी एकदम घर पे, दो दिन की उसकी छुट्टियाँ थी, तो वो ये इन सब कामों में ही लगी रहती है। बट थोड़ा सा ठीक है, मैं उसको समझाती हूँ, लेकिन मैं उसको एकदम प्रेशराइज़ नहीं करती कि हाँ हर किसी के अपने मतलब होता है ना कि उसको जो पसंद है उसको करना चाहिए। अगर उसकी क्रिएटिविटी को मैं रोक दूँगी तो शायद वो अच्छी चीज़ नहीं होगी। मैं उसको समझाती हूँ कि वेस्ट मत किया करो, बट हाँ मैं उसको प्रॉपर बाउंड नहीं करती हूँ कि आपको ये नहीं करना है तो नहीं करना है। उसको बोलती हूँ जो एक्स्ट्रा रफ़ नोटबुक्स होती हैं उसके जो एक्स्ट्रा पेजेस होते हैं आप वो यूज़ कर लिया करो। बट समटाइम्स ना वो अपनी नोटबुक्स का जो यूज़ कर रही होती है उसके भी निकाल लेती है। और बस उसी के साथ ही एक्स्ट्रा जो भी गार्बेज था वो मैंने निकाल दिया था और टेबल को भी अच्छे से क्लीन कर दिया था। उसके बाद आ गए थे मनीष, उनके लिए मैंने यहाँ पे खाना लगा दिया था। राइस थे, राजमा थे, गाजर का अचार था और एकदम फ्रेश चटनी थी। चटनी मैंने कल रात को ही बनाई थी, मैं शाम के टाइम बनाई थी तो फ्रेश ही थी, कल की ही थी और ये अभी रखा हुआ था। उससे पहले मनीष आ गए थे, मैंने कहा झाड़ू भी लगा लेती हूँ चलो, या फिर एटलीस्ट इसी को ही मैं जो भी ये कागज़ वगैरह निकले हैं ना, पेपर्स वगैरह, इनको सेट कर देती हूँ। बट उससे पहले मनीष आ गए थे तो मैंने उनको फिर खाना वाना लगा करके दिया। उसके बाद उनके जाने के बाद फिर मैंने उठा ली थी झाड़ू। अभी सारा कुछ मैं सेट वेट कर चुकी थी, सबको उनके प्लेस पे पहुंचा चुकी थी, तो अभी मेरे को क्लीनिंग करने में ना बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं होगा, फट फट से मतलब झाड़ू पोछा हो जाता है। डस्टिंग का काम जो होता है, डस्टिंग का ये होता है ना कि हम कभी भी कर सकते हैं, अगर इन इन टाइम मतलब अभी हमारे को टाइम नहीं है, हमारे को थोड़ा सा टाइम टाइम की बाउंडेशन है, किसी चीज़ को हमें जल्दी करना है या जल्दी पहुंचना है, मैं लेट हो रही हूँ, तो डस्टिंग का काम ये होता है कि मैं आ कर के भी कर सकती हूँ या फिर मैं शाम के टाइम डस्टिंग का तो यार जब भी घर पे हल्की फुल्की कहीं भी डस्ट या कुछ मैसी लगे तो क्लीनिंग का काम तो सुबह से रात तक कभी ख़त्म नहीं होता है। जब भी दिन में पचास बार फ्लोर पे चीज़ें गिरती रहती हैं तो हमें झाड़ू लगानी होती है तो कोई हर डस्टिंग का या फिर क्लीनिंग का ऐसे हार्ड एंड फास्ट रूल होता नहीं है। वो तो ये है कि मॉर्निंग में एक बार हम अच्छे से घर को क्लीन करते ही करते हैं। तो टाइम मिलता है तो डस्टिंग में साथ साथ कर लेती हूँ, अदरवाइज़ मैं बात के लिए भी छोड़ देती हूँ। आकर के फटाफट ये टेबल की क्लीनिंग क्लीनिंग तो दिन में बहुत बार होती रहती है और बाकी इतनी ज़्यादा कोई चीज़ें हैं नहीं कि जिनकी क्लीन ये डस्टिंग के लिए मेरे को बहुत ज़्यादा टाइम निकालना पड़े। तो जब भी कहीं भी मेरे को कुछ भी थोड़ा सा डस्टी दिखता है मैं फटाफट से उस पर कपड़ा लगा देती हूँ और वो क्लीन हो जाता है। और बस उसी के बाद फिर मैंने सारी चीज़ें सेट वेट तो मैं कर चुकी थी, झाड़ू भी मैंने लगा दी थी और थोड़ा सा ये एरिया जो होता है ना ज़्यादा यहाँ पे डस्ट वस्ट आ जाती है क्योंकि बाहर साइकिल्स वगैरह हैं, यहाँ से आना जाना होता है तो बहुत ज़्यादा मतलब शूज़ में ना किसी के भी मैं भी आती हूँ मेरी भी स्लीपर्स बहुत ज़्यादा गंदी होती हैं और बाहर शू मतलब शू रैक भी नहीं है और मैट भी रखने का प्लेस नहीं है। मैं मैट वहाँ रखती हूँ तो वो यहाँ से एकदम मेन गेट पे पहुँच जाता है, इसलिए मेरे को यहाँ पे रखना पड़ता है। और उसके बाद फिर यहाँ पे इवनिंग का टाइम हो गया था और काफ़ी दिन से मेरा ये पेंडिंग काम पड़ा हुआ था, तो मेरे को था आज तो मैं ये निपटा के ही रहूँगी, बेटू उससे पहले ये चीज़ें अपनी फ़िनिश कर दे, उससे पहले है कि मैं इसको यूज़ कर लेती हूँ। तो ये बेटू के वाटर कलर्स हैं जो कि उसने ऐसी दिवाली के टाइम पे लिए थे, उसको दिया डेकोरेट करना था तो वो पूरा के पूरा वाटर कलर ले आई थी पापा के साथ, मनीष के साथ जा कर के। तो उसके वाटर कलर पड़े थे और ये जो बेड था ना काफ़ी दिन से मैं चाह रही थी कि ये वाटर कलर ना मैं यूज़ कर लूँ। इसकी ना पॉलिश जैसे शिफ्टिंग विफ्टिंग में बहुत सारी चीज़ों की टूट फूट हो जाती है। रेंटेड घर में ना सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही आती है कि हमारी चीज़ें जो होती हैं ना न्यू भी होंगी तो उनकी पॉलिश निकल जाती है तो वो पुरानी दिखने लगती हैं चीज़ें। तो वही था कि बेड पे ना इसकी पॉलिश ना काफ़ी सारी साइड से निकली हुई थी, जिसकी वजह से वो देखने में भी अच्छा नहीं लगता था और वो बहुत ज़्यादा पुराना भी लगता था। तो बेटू के वाटर कलर्स रखे हुए थे तो मैं काफ़ी दिन से सोच रही थी, फाइनली आज मैंने बेटू के वाटर कलर्स निकाले और मैं जो भी एरिया जहाँ पे ये वुड दिख रही थी ना वहाँ पे मैंने ब्लैक कलर का, ब्लैक और थोड़ा सा जो चॉकलेट वाला कलर होता है ना, लाइट चॉकलेट था, तो दोनों को ना मिक्स करके मैंने एक बार ट्राई करा कि कौन सा शेड आता है, तो दोनों को मिक्स करके मैंने पॉलिश करना स्टार्ट कर दिया था। और अभी ड्राई होने के बाद देखते हैं कि कैसा रिज़ल्ट आता है, क्योंकि वॉइस ओवर भी है। मैंने जैसे ही अपना vlog फिनिश करा था मैंने वीडियो को एडिट करा और साथ के साथ मैं आ, मतलब वॉइस ओवर करने के लिए बैठ गई थी। और उसके बाद एक दो दिन के बाद एक्चुअल रिज़ल्ट पता चलेगा कि कलर ने स्टे करा भी या नहीं करा, मेरी इतनी मेहनत मतलब काम की थी या नहीं थी, वेस्ट तो नहीं हो गई, तो वो एक दो दिन के रिज़ल्ट के बाद पता चलेगा, क्योंकि थोड़ा सा डस्टिंग वस्टिंग होएगी ना कि वो उसकी पॉलिश जो है वो निकलती तो नहीं है। बाकी बहुत अच्छा लग रहा था एकदम, चीज़ें जब न्यू सी लगती हैं ना देख के तो वो अच्छा लगता है, और जैसे ये थोड़ा सा ये पॉलिश अनपॉलिश सी चीज़ें किसी को भी अच्छी नहीं लगती। इनफैक्ट हम अपने शूज़ को भी पॉलिश करके निकलते हैं, तो ये तो फिर भी बेड था।
तो जहाँ से भी इसकी पॉलिश निकली हुई थी पूरा एंड तक उसकी जो वाटर कलर की बेटू की पूरी बॉटल थी ना, वो सारी की सारी ऑलमोस्ट इसमें कंज्यूम हो गई थी। बहुत थोड़ा सा ही होगा जो बचा हुआ होगा। और वैसे भी ब्लैक कलर ना बहुत सारी कलर चीज़ों में यूज़ होता नहीं है, बेटू यूज़ करती है अपनी पेंटिंग शेंटिंग में ये सारी चीज़ें, और पेंटिंग वेंटिंग में ये ब्लैक कलर्स बच्चों की ड्राइंग में उतना ज़्यादा यूज़ होता नहीं है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं थी। ब्लैक कलर मैंने यूज़ करा था मोस्टली। और पहले लाई थी तो उसके ब्रश जो थे वो इतने ज़्यादा हार्ड हुए पड़े थे, तो मैंने उसको थोड़ी देर वाटर के अंदर सोक करके रखा, तब जा कर के उसके ब्रिसल्स जो थे वो सॉफ्ट हुए थे। और उसके बाद फिर पूरा के पूरा उस साइड से देखो पॉलिश करा हुआ, कितना अच्छा पॉलिश लुक आ रहा है, एकदम नया सा लग रहा है बेड और क्लीन सा लग रहा है मेनली, नया लगे ना लगे क्योंकि ट्रेंड चेंज होता रहता है, जो पुराने टाइप की चीज़ें होती हैं वो उनको न्यू तो नहीं लग सकती, बट हाँ पॉलिश चीज़ें जो होती हैं वो अट्रैक्टिव लगती हैं, अच्छी लगती हैं। चीज़ों को पुराने होने से मतलब नहीं है, चीज़ें क्लीन होनी ज़रूरी होती हैं। तो काफ़ी नीट एंड नीट सा लुक आ रहा था करने के बाद। और जब तक मैं अपना वो काम कर रही थी, बेटू को मैंने उसकी फ़्रेंड के साथ एंगेज करा हुआ था, उसकी फ्रेंड आई हुई थी, तो मैंने दोनों को बोला था आप यहाँ पे बैठ करके खेलो, तब तक मैं अपना काम निपटा लेती हूँ, प्लीज़ मेरे को डिस्टर्ब मत करना। और दोनों आराम से यहाँ बैठ करके खेल रहे थे। और बस आज का vlog मैं यहीं पे एंड करती हूँ। आई होप आपको ये vlog अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये vlog अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलेंगे एक न्यू वीडियो में, till then take care friends, bye bye.